साल 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर Congress अभी से सियासी बिसात बिछाने में जुटी है। Congress सांसद Rahul Gandhi ने इसके लिए बापू की रणनीति अपना ली है और जैसे जैसे महात्मा गांधी ने यात्रा निकाली थी, ठीक उसी तरह वो भी पदयात्रा कर Congress को सत्ता के शिखर पर पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, जो कामयाब भी होती दिख रही है और चौथे दिन यात्रा में भारी संख्या में जनसैलाब नजर आया। ये जनसैलाब उस ताकत का गवाह है जो ये बताती है कि मिशन 2024 को लेकर Congress की जड़ें किस कदर मजबूत हो रही हैं। Bharat Jodo Yatra में Congress कैसे दिल्ली की सत्ता के सफर को तय करने के लिए आगे बढ़ रही है। जैसे जैसे ये यात्रा आगे बढ़ रही है, Congress का जोश भी हाई हो रहा है। आज यात्रा के चौथे दिन की शुरुआत Rahul Gandhi ने तमिलनाडु के कन्याकुमारी के मुलागुमूदु से की। इस दौरान Congress नेता के साथ लोगों का हुजूम दिखाई दिया। इस मौके पर Congress नेता Rahul Gandhi ने Modi Sarkar को जमकर आड़े हाथों लिया। उन्होंने कहा कि हमारे देश में बयालीस फीसदी युवा बेरोजगार हैं। युवाओं का भविष्य असुरक्षित होने पर क्या भारत का भविष्य सुरक्षित हो सकता है? ये यात्रा उन बेरोजगार युवाओं के लिए है। हम उनकी नौकरी के लिए ये यात्रा कर रहे हैं। इतना ही नहीं, उन्होंने कहा कि बीजेपी की हेट फैक्ट्री एक घटिया ट्वीट वायरल करने का प्रयास कर रही है। ऑडियो में जो कुछ भी रिकॉर्ड किया गया है उससे इसका कोई संबंध नहीं है। बीजेपी का विशिष्ट तुच्छ तरीका है। Bharat Jodo Yatra की सफल शुरुआत और लोगों द्वारा मिल रहे समर्थन को देखकर ये हताश हो गए हैं। Congress सांसद का ये बयान बीजेपी के उन आरोपों पर आया है जिसमें यात्रा के तीसरे दिन Congress नेता और सांसद Rahul Gandhi को बीजेपी ने उनकी एक टी शर्ट की वजह से घेर लिया था। बीजेपी के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से Rahul Gandhi की एक फोटो शेयर की गई है। इसमें वो सफेद रंग की टी शर्ट पहने दिखते हैं। बीजेपी ने दावा किया है कि ये टी शर्ट बर्बेरी कंपनी की है और इसकी कीमत इकतालीस हजार दो सौ सत्तावन रुपए है। वहीं इस आरोप पर Congress ने पलटवार करते हुए कहा था, अरे घबरा गए क्या? Bharat Jodo Yatra में उमड़े जनसैलाब को देखकर मुद्दे की बात करो, बेरोजगारी और महंगाई पर बोलो। बाकी कपड़ों पर चर्चा की बात करनी है तो मोदी जी के 10 लाख के सूट और 1.5 लाख के चश्मे तक बात जाएगी, बताओ करनी है। अब बीजेपी लगातार Congress की इस यात्रा को लेकर घेर रही है, लेकिन विपक्षी पार्टी भी जमकर पलटवार कर रही है, जिससे साफ है कि Congress अब आक्रामकता के साथ मिशन 2024 के रण की तैयारी में है। dblive ki report.